हेलो फ्रेंड्स वेलकम टूर्ट चैनल एजूकेटिंग ओल और इस वीडियो में आपके लिए 10 गवर्मेंट कॉलेज़ लाए हूं मेजरली वह जी एफ्टी आइज हैं तो उनकी कट ओफ बताऊंगा उनकी फी बताऊंगा काफी कम पर सेंटाइल पर वह कॉलेज आपको मिल एं Bene देंगे और उन मेंसे कुछ तो आशे हैं जो आपको अच्छा अच्छा फ्लेसमेंट ज 것은 क CT Olंग कुछ सेंवेजंबन का प्लियो में तो लें सब की बात करूंगा तो अब तक मैं जो लिए बनाब आथा कवर्मेंट कॉलज दैसरीज वीडियो में 10 colleges लिए तो start एक दो college कुछ हैसे हो सकते जो मैंने पहले वीडियो में cover कर रखे हूं तो देख लेना तो सबसे पहला जो मैंने college लिया वह आपका पंजाब engineering college पीई सी पंजाब engineering college जो है यह काफी रेपोटेट कॉलेज आप इसे जानते है नाइटी के कुलेट कॉलेज है यह हुआ था 1921 में एस्टेबिश हुआ था तो काफी पुराना college है किसी वज़े से इसका इक brand नेम है मार्केट में तो इसका placement वगर सारी चीज़े काफी अच्छी आती है तो इसकी बागी चीज़ों की इसकी बात करें एस्टेबिश कब हुआ था मैंने आपको बता दिया 1921 में हुआ था फीज से पहले एक मिर्ट रैंकिंग की बात करते हैं अगर इसकी रैंक की बात करें तो 2018 की 78 थी फी की बात करें तो फीज इसकी काफी कम थे निटी के एक्विलेंटी है 79,280 थी पर सेमेस्टर आपकी निटी इसकी इतनी ही है तो क्योंकि यह गवर्मेंट कॉलेज है तो इसकी फीज नहीं है 79,280 पर सेमेस्टर और इसका बागी कट-off की बात करता हूँ अब मैं पेसी की आपका पंजाब इंजिनिंग कॉलेज की कट-off की बात करें तो यह थी आपकी होम स्टेट वालों के लिए यानि कि पंजाब के जो स्ट्वेंट्स हैं उनकी लास्ट क्लोजिंग रेंक लास्ट यह गई थी 15,266 अब मैं अगर अधर स्टेट के स्ट्वेंट्स की ब अरे वीडियो पूरी देखो अभी आपके लिए काफी ज्यादा कॉलेज जाएंगे जिनकी जो कट-off हो काफी कम जाती है तो यह थोड़ा सा हाई जाती है बाकि इसके बाद जो कॉलेज है उनकी काफी कम है तो यही सब है प्लेस्मेंट इसकी आपको पता यह पैकेज बगर पतानी जरूत नहीं है इसकी मैंने सेपरेट वीडियो बना रखे कॉलेज रिव्यू की वह आपने नहीं देखिए तो आप देख सकते लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा उसे देख लेना तो नेक्स जो कॉलेज आज का हमारा वह आपका असम यह एस्टेब्लिश जो हुआ था आपको 2006 में हुआ था बहुत ज्यादा पुराना कॉलेज नहीं है लेकिन सभी रैंकिंग जो इसकी रैंकिंग बहुत ज्यादा अच्छी नहीं तूहंडेड से बाहर है अम बें जितने भी कॉलेज की बात करूंगा वह 200 से मेजरली बाहर ह लेकिन एक और जाब अभी इस वीडियो में बिट मेसरा को भी इंक्रूट करूंगा लेकिन वह नहीं है बस तूहंडेड से बाहर तो इससे देखने पर असम इनवर्सिटी को असम इनवर्सिटी की वात करें तो आपकी इसकी कम ही है एक नाइटी से भी मतलब कम ही बैठे ही इसकी लास्ट इयर जो गए थी मैं 2011 के अकॉर्डिंगी बताऊं सारी इसने 10,54,500 गई थी यह आपकी होम स्टेट वालों के लिए थी और अधर स्टेट की बात करें तो वह भी कोई बहुत ज्यादा ज्यादा नहीं थी 9,72,051 गई थी तो आप देख सकते हैं आपको इसली म बाकि आपके उपर डिपेंड करता है आप में कितने हार्ड वर्क करने की हमत है तो नेक्स्ट नमर पर इससे में सेकंड पर लेना चाहता था गलती से थर्ड पर आ गया है एक दम से स्लिप हो गया था मेरे माइन से बिट मेसरा यह तो आप लोग जानते हैं यार कितना इस मेसरा दॉन अलग है ढिट इंडिया में तीन दाना जीद है हैं हैदरावाद गोई और वित मेसरा यह में यानी कि राची में आपका ज़्हारगन में तो बित मेसरा जो यह आपका स्टेपलिच हुआ था यह भी काफी पुराना अपका कॉलेज्य बहुत पुराना 1955 में ह और आपका जो इसकी रैंकिंग है वह लास्टी रैंकिंग काफी थी 33 रैंकिंग थी और इसकी केंपस वगएर सारी चीनिक काफी एच्छी फीस तो इसकी बहुत ज्यादा है मतलब काफी ज़्यादा यार नॉर्मल फैमिली के लिए इसकी फीस वन लाग 24,500 पर सेमेस्टर रहे और इसमेस्टर रहे और इसमयार हॉस्टिल वगएरा का भी नहीं है तो आप समझ सकते हैं इसकी फीस काफी ज़्यादा है लेकिन यहां से प्लेस्मेंट वगएरा सारी में आइवरेज पैकेज की इसका बता देता हूं एक टोटल सब्सक्राइब कर बागी चाहिए जाता है ठीट इसका थार्टीफोड लास्ट यह जाता है तो इसकी लाग 24,000 993 गया थी लास्ट यह थी आपकी यार होम इस्टेट वालों के लिए जहारखनवाल इस्ट्रों के की बात करें तो उनकी गई दी 1,7589 तो मैं दोबारा बता जाता हूं इसकी cut-off जो home state वाल students हैं उनके लिए गई है आपकी 2,24,993 और बाकि आपकी अधर इस्टेट की cut-off बता रहा हूं है बाकि अधर इस्टेट की बात करें तो वह गई है 1,7589 तो काफी कम गई है लेकिन ब्रांड नेम है जैसा बिट्स प्लाणी को देखते हो न तो उसके थोड़े बहुत बाद या बिट्मेसरा को देख सकते हो काफी अच्छा कॉलेज है यह भी बिट्मेसरा के आपको वीडियो चाहिए तो कमेंट सेक्शन बता देना पैकेज वगर साही इस वीडियो में रैंकिंग या इसकी कोई ज्यादा खास नहीं चाहिए लेकिन हाँ आपकी कट आफ इतनी कम जाती है तो उसके अक्ट प्लेस्मेंट वगर सारी चीज़ सही है तो आपकी रैंकिंग बहुत ज्याद अच्छी नहीं है फी की बात करूं तो इसकी आप आसम उ कि इसकी कट आफ की बात करें तो यार इसमें कोई हो और इस्टेट और इस्टेट कोटा नहीं है वह वह इती है वह नहीं चीजेश पर शारी चीज़े काफ़ी टीफल केंपश एक तो आप जानते मिजॉरम में जो हली एरिया ज़े वह काफी अच्छा है वहाँ पर कॉलिज तो मिज़ॉर्ण निवर्सेटी का जो कॉलेज है वह आप इसमें कोई टेंशन वाली बात नहीं प्लेस्मेंट वह आपको अच्छे से मिल जाएगा पैकेज भी अच्छी मिल जाएंगे और आपका जो कैमपस है वह काफी अच्छी जगह पर लोकेट है अगर आपको असम इनि मिज़ॉर्ण इनिवर्सेटी यह तीनों इकलूड की थी मैंने इसमें अगर आप तीनों में कंपेर करो तो तेजपूर इस दा बेस्ट दैन मिज़ॉर्ण दैन असम निवर्सेटी असम भी काफी अच्छी है और मैं इसा नहीं कह रहा है लेकिन आप नेक्स्ट कॉलिज की बात करते हैं वह आपका तेजपूर निवर्सेटी जैसा कि मैंने बताया है तो तो तेजपूर निवर्सेटी का एस्टेब्लिश जब हुआ था यह एस्टेब्लिश और 1994 में ओल्ड कॉलिज है इन सबसे थोड़ा सा इस वह से भी अच्छा है रैंकिंग की बात करें तो रै स्टेट कोटा होता है तो ओल इंडे रैंग जो गई थी ती 3446 गई थी तो इसली मिल जाएगा नेक्स्ट जो कॉलिज हमारा उसकी बात करते हैं वह आपका गुरुकुल कांगडी हरिद्वार में यह भी आप लोगों नाम सुना होगा जी एफटी है आपका और यह जो सबसे जो अच्छी बात है ना फीस काफी कम है मतलब ऐसे एक दूब और आएंगे जिनकी इससे भी कम होगी लेकिन इसकी कम है इसकी इसकी बताओं तो आपको 79,500 पर यह की है यानि कि जो आपकी डवल समझदो नाइटी की से क्योंकि नाइटी के 79,000 कुछ पर समेस्टर की बैटती है फिर किसी किसी में 60,000 सबब पर समेस्टर की तो फीस की कम है बात करते हैं अब इसकी रैंकिंग वह है मैंने आपको बता दिया और फी कट आफ की बात करते हैं कट आफ इसकी काफी कम गई थी 10,42,789 जो इसमें भी आल इंडार रैंक होती है कोई होम इस्टेट अ इसकी का पाइब तो यह कॉलिज आपको बहुत इसली मिल जाएगा और प्लिसमेंट की बात करें तो अबरेज प्लिसमेंट होता है मैं बता दिया 5,6,7 लख यह एवरेज प्लिसमेंट एवरेज पेकेज है वहां का हाइस पेकेज 12,13 लख चला जा था डिपेंडिंग ऑन स् को बहुत है अब कोई भी डाउट हो आप कमेंट सेक्शन में पूछते रहना कॉलिज को लेकर इनमें से किसी कॉलिज में वह पूछ लेना तो टेंशन नहीं लेनी है डाउट पूछते रहना कोई भी और जैसा कि आपका मोख राउंड आ चुकी है जो सा कांसलिंग का मोख है अर आपका श्री माता वेशनोदेवी उनिवर्सिटी कटारा जमू एंड कशमीर में है इसकी रैंकिंग की बात करें तो रैंकिंग वह यह तो बाहर है एस्टेपलिश जो हुआ था आपका नाइन्टीन हंड़ेंड नाइन्टीनाइन में हुआ था फी की बात करें तो फीस इसकी कम ही है मतलए कि एन इटी का असपास यह कम भी नहीं है लेकिन बाकी प्राइविट कॉलेज से कम है क्योंकि यह गवर्मेंट कॉलेज उते हैं फीस इंग के बहुत जादा नहीं अगर वहीं कोई प्राइवेट कॉलेजी होते वीडियो में उनकी फीस बहुत जादा होती है तो वन लैक फिफ्टी सिस थाउज़न करीब है आप निटी के करीब कह सकते हैं आ रहा हूं इसकी कट- तो आप इसको छोड़के बागी किसी कॉल्ज को देख सकते हैं इसे अगर कोई नहीं मिले तो जब देख सकते हैं बागी मिल जाएंगे आप देख सकते हैं गुरुकुल कांगडी की 10 लेक तक पहुंच गई थी कट आफ लेकिन प्लेस्मेंट उसका इससे बैटर है नेक्स हमारा कॉलेज वह स्लाइट पंजाब इसके बारे में करिवर बता चुका हूं लेकिन आज इसकी में कट आफ बताऊंगा तो स्लाइट पंजाब जो एस्टेबिश्ट हुआ आपका 1989 में हुआ था थोड़ा सा पुराना कॉलेज है फीस इसकी बहुत कम है बहुत कम मैंन करीब पर सेमस्टर होती है कि हर एडिफरेंट होता है यह जेकिन आप 75,000 79,000 पर समस्टर कह सकते हैं नाइटी और इसकी 47,000 पर यह तो फीस में काफी ज़्यादा डिफरेंस है कम है इसकी फीस आपके पंजाब की कट-अफ की बात करते हैं सीधा तो कट-उफ इसकी कोई खा 27,000 लगा सकते हैं इसकी फोर से मल्टिप्लाई करके देखिए बहुत कम बैट रहा है आपका टू लैक्स से भी कम बैट रहा है तो आप मैं तू लैक्ट तू लैक्ट फिफ्टी थाउजन कह देता हूं त्री लेक्ट कह देता हूं इसने में आपकी चार्ट साल में भी टेक बिवान नेक्स्ट कॉलेज फो एक चेंबाड या आपका उत्राखंड में एक चेंब गडवाल उत्राखंड में तो यह जो इस्टेबलिश्ट वहा था अपका 1973 में हुआ था और इसकी फीस इसकी फीस इससे भी गम है इसकी फीस इसे भी कम है और एक काफी कम है 25,800 पर यह तो आप इसकी फोर से मल्टिप्लिशन कर सकते हैं या यह किवल वन लाइक राउंड कुछ वेट रही है और इतनी में तो आपकी नॉर्मल कोर्स होते हैं तो कट आफ की बात करते हैं सीधा फीज के अकॉर्डिंग आप इसे देख सकते हैं फीज एचन भी गडवाल की काफी कम पंजाब की काफी कम है और बुरुकुल कांगली विश्विद्दाले की कम ही थी और शिरी माता वेश्मदिवी उनिवर्सिटी कटार जो मैंने बताया उसकी थोड़ी नाइटी के बराबरती कोई कम नहीं थी एचन भी गडवाल की कट आफ की बात करते हैं जो वह गई थी आपकि वन लैक नैनेटी थौजन फाफंडरेटीफ़ाइव और यहां का पेकेज वगएरा सभी मिल जाते हैं यार आपको अच्छे मिल जाते हैं काफी इसकी कटए दिश्विद्द्ध कर रहा हूं अब कुछ रिसेंट कॉलेज़ेस कोई कोई होम स्टेट अथा नहीं है ज और इसकी मैं फी की बात करूं तो इसकी फीयर 28,000 लास्ट यर जो थी 28,800 पर यर यह भी काफी कम है लास्ट के जो मैं तीन-चार कॉली डिसक्स के हूं कि फीस तो यह बहुत कम है अगर कोई student fee की प्रॉब्लम है थोड़ी तो वह इन कॉलिज को देख सकता और रैंक तो आप द पंजाब और बैस्ट थे यार संबी सही है तेजपूर में जोराम काफी कॉलिज है स्लाइट पंजाब और अगर आपको फी की प्रॉब्लम नहीं है अगर आपको बिट मेस्टा मिला है तो आप ले सकते हैं अगर आपको कहीं से लोन वगरा बैंक से लेना पड़े तो आप नहीं से लिए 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 सकते हैं और यार ये दो नहीं कंवा पंजाब इंग कलेज म्यों है और धे minaशन वह बागी यह नहीं सकता है और यहां से टीको घखिंग एकुछे और ऐसे वीडियो और चाहिए को ड्रीटीन करने के बताता है फिर निए जानही करक बनाए करोंग लुए है जपको इसली कम राइंगे घुगस करोंगे आप इस वीडियो को लाइक करो अबहुता फ्रेंड्स में शेर करो जानल पर न œय है ही और बेल आइकन जरूर प्रेस कर लेना तो चलते हैं थैंक्स फर वाचिंग